नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel state job. दोस्तों अगर आप चैनल पर नहीं आए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो। दोस्तों Bharat Electronics Limited Ghaziabad Uttar Pradesh पर इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनिंग और टेक्नीशियन सी का रिक्रूटमेंट होने वाला है। दोस्तों advertisement number one two nine four nine oblique G A D oblique E A T oblique two thousand twenty three oblique zero two. दोस्तों टोटल वैकेंसी फोर्टी सिक्स, इसमें इंजीनियरिंग असिस्टेंट पोस्ट 22 और टेक्नीशियन सी के लिए 24 पोस्ट। दोस्तों आप पोस्ट डिटेल में यहाँ पर देख सकते हो। इंजीनियरिंग असिस्टेंट जो वैकेंसी है एक नंबर पे, यहाँ पर आपको थ्री ईयर का diploma engineering from recognise institution, आपको थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए, याद रखिएगा, दो साल का होने से नहीं होगा, थ्री ईयर का फुल टाइम चाहिए। और इसमें स्ट्रीम होगा इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसमें टोटल वैकेंसी सात इलेक्ट्रॉनिक्स में, इसमें सात में से यूआर के लिए थ्री पोस्ट, ओबीसी एनसीएल के लिए टू पोस्ट, एससी के लिए वन पोस्ट, ईडब्ल्यूएस के लिए वन पोस्ट, ये इलेक्ट्रॉनिक्स में। दोस्तों नेक्स्ट इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल में थ्री पोस्ट, यूआर के लिए टू पोस्ट, ओबीसी के लिए वन पोस्ट, टोटल थ्री पोस्ट। दोस्तों मैकेनिकल में ट्वेल्व पोस्ट, जिसमें यूआर के लिए थ्री पोस्ट, ओबीसी एनसीएल के लिए थ्री पोस्ट, एससी के लिए थ्री पोस्ट, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए थ्री पोस्ट, टोटल बारह पोस्ट। ये दोस्तों इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनिंग, और इसका जो वेतन मिलेगा दोस्तों पे स्केल वो चौबीस हज़ार पाँच सौ से लेकर नब्बे हज़ार के हिसाब से आपको सैलरी मिलेगा। दोस्तों नेक्स्ट आता है टेक्नीशियन सी, इसमें आपको एसएससी प्लस यानी tenth plus plus ITI one year का अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। जो ट्रेड में यहाँ पर बता रहा हूँ electronics electronics mechanic, electrical and fitter में आपको अप्रेंटिसशिप का वन ईयर का अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट होना चाहिए, आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए और आपको टेन पास होना चाहिए। तो दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में जो पोस्ट है टोटल बारह पोस्ट है, यूआर कैंडिडेट के लिए फाइव पोस्ट, ओबीसी एनसीएल के लिए थ्री पोस्ट, एससी के लिए थ्री पोस्ट, ईडब्ल्यूएस के लिए वन पोस्ट। दोस्तों इलेक्ट्रिकल में टू पोस्ट, जिसमें यूआर के लिए वन पोस्ट, ओबीसी के लिए वन पोस्ट, और फिटर में टेन पोस्ट, जिसमें यूआर के लिए फाइव पोस्ट, ओबीसी के लिए टू पोस्ट, एससी के लिए टू पोस्ट, ईडब्ल्यूएस के लिए वन पोस्ट। दोस्तों यहाँ पर टेक्नीशियन को जो पे स्केल मिलेगा वो इक्कीस हज़ार पाँच सौ से लेकर बिरासी हज़ार पाँच सौ के हिसाब से आप लोगों को सैलरी मिलेगा। दोस्तों क्वालिफिकेशन मैंने पहले ही बोल दिया, आपके पास क्या क्या होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर communication engineering, mechanical engineering, electrical में electrical engineering, electronics and electronical engineering, इसमें डिप्लोमा जो इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनिंग के लिए। दोस्तों एज लिमिट आपको मिनिमम अठारह ईयर होना चाहिए एक जनवरी 2024 के अनुसार, और ज़्यादा से ज़्यादा यूआर कैंडिडेट के लिए अट्ठाईस ईयर होना चाहिए। दोस्तों एज रिलैक्सेशन मिलेगा ओबीसी को तीन साल का, एससी एसटी को पाँच साल का, और जो फिजिकली हैंडीकैप कैंडिडेट हो उनको टेन साल का। दोस्तों application fee general OBC EWS category candidate के लिए ढाई सौ रुपया, SC ST PWD ex serviceman candidate को कोई एप्लीकेशन फ़ी की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों जॉब लोकेशन जॉब कैटेगरी दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है, कोई भी अप्लाई कर सकते हो। जॉब लोकेशन होगा गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश। दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस रिटन टेस्ट होगा, दो पार्ट में होगा, पार्ट वन जनरल एप्टीट्यूड और पार्ट टू में टेक्निकल एप्टीट्यूड। टोटल डेढ़ सौ मार्क का एग्जाम है दोस्तों। Apply mode online, online apply starting date मैं बता रहा हूँ, यहाँ पर पंद्रह नहीं होगा। दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस में जो रिटन टेस्ट बताया था वो आप लोगों को बता देता हूँ। ये जो पार्ट वन में जनरल एप्टीट्यूड में पचास मार्क का होगा, जिसमें जनरल मेंटल एबिलिटी रहेगा and aptitude, logical reasoning, analytical comprehension ability, basic numeracy, basic math, data interpretation skill and general knowledge, इनमें से पचास मार्क का आएगा। और नेक्स्ट आता है आपको टेक्निकल एप्टीट्यूड, यहाँ पर आपको सौ मार्क का होगा टेक्निकल एप्टीट्यूड से, जिसमें होगा टेक्निकल या फिर प्रोफेशनल नॉलेज, आपकी जो आप जिस स्ट्रीम से उस स्ट्रीम का जो मेन प्रोफेशनल प्रोफेशनल नॉलेज से हंड्रेड मार्क का एमसीक्यू आपको पूछा जाएगा। दोस्तों यहाँ पर जो पास मार्क चाहिए होगा क्वालिफायर, जो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को थर्टी फाइव परसेंट पाना होगा डेढ़ सौ में से, और एससी पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को थर्टी परसेंट पाने से ही आप लोग एलिजिबल होंगे। जिसको ज़्यादा मार्क मिलेगा उसको ही सिलेक्शन किया जाएगा, याद रखिएगा। दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट हो गया है आठ जनवरी से। ऑनलाइन अप्लाई का लास्ट डेट इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस। Official site bel India dot in. दोस्तों अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा डेली जॉब नोटिफिकेशन के लिए। फिलहाल ऑफिशियल नोटिफिकेशन लिंक और Apply Link के लिए आप लोग वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जाए, वहाँ पर मैंने लिंक दे दिया, आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन करके पूरा नोटिफिकेशन डिटेल्स देख सकते हो और Apply Link पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। प्लीज़ वीडियो अच्छे लगे तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा, क्योंकि दिन भर आप लोगों के लिए मेहनत करके नोटिफिकेशन लाता रहता हूँ। Thank you friends, best of luck.